C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये अध्याय एक है, परिमेय संख्याएँ। पृष्ठ संख्या सोलह, एक दशमलव तीन, परिमेय संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। आप प्राकृत संख्याओं, पूर्ण संख्याओं, पूर्णांकों और परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करना सीख चुके हैं। आप उनकी पुनरावृत्ति करेंगे। प्राकृत संख्याएँ। एक, यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिसमें एक से आठ तक संख्याएँ लिखी हैं। यह रेखा केवल एक से दाईं तरफ़ अपरिमित रूप से बढ़ती है। पूर्ण संख्याएँ दो। यहाँ पर संख्या रेखा बनी है जिसमें शून्य से आठ तक संख्याएँ लिखी हैं। यह रेखा शून्य के दाईं तरफ़ अपरिमित रूप से बढ़ती है, परंतु शून्य के बाईं तरफ़ कोई संख्या नहीं है। तीन, पूर्णांक। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिसमें घटा तीन से लेकर चार तक संख्याएँ लिखी हैं। यह रेखा दोनों तरफ़ अपरिमित रूप से बढ़ती है। क्या आप घटा एक, शून्य, शून्य, एक इत्यादि के बीच में कुछ संख्याएँ पाते हैं? परिमेय संख्याएँ चार। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर संख्याएँ घटा एक, घटा एक बटा दो, शून्य, एक बटा दो, एक लिखी हैं। यह रेखा दोनों तरफ़ अपरिमित रूप से बढ़ती है, परंतु अब आप घटा एक, शून्य, शून्य एक इत्यादि के बीच में संख्याएँ पाते हैं। पांच, यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर शून्य, एक बटा तीन, प्रश्न चिन्ह, एक, यह संख्याएँ लिखी हैं। संख्या रेखा चार पर वह बिंदु जो शून्य और एक के मध्य स्थित है, उसे एक बटा दो के रूप में अंकित किया गया है। संख्या रेखा पाँच पर शून्य और एक के बीच की दूरी को तीन बराबर भागों में बांटने वाले समदूरस्थ बिंदुओं में से प्रथम बिंदु को एक बटा तीन के रूप में अंकित किया जा सकता है। संख्या रेखा पाँच पर भाजक बिंदुओं में से दूसरे बिंदु को आप कैसे अंकित करेंगे?
पृष्ठ संख्या सत्रह। अंकित किए जाने वाला यह बिंदु शून्य के दाईं तरफ़ एक बटा तीन के रूप में अंकित बिंदु से दुगनी दूरी पर है। इस प्रकार यह एक बटा तीन से दुगना है, अर्थात दो बटा तीन है। आप इसी प्रकार संख्या रेखा पर समदूरस्थ बिंदुओं को अंकित कर सकते हैं। इस श्रृंखला में अगला चिन्ह एक है। आप समझ सकते हैं कि एक और तीन बटा तीन एक समान हैं। जैसा कि संख्या रेखा छह पर दर्शाया गया है, इसके पश्चात चार बटा तीन, पाँच बटा तीन, छह बटा तीन अथवा दो, सात बटा तीन आते हैं। छह। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है। इस पर यह संख्याएँ लिखी हैं। शून्य बटा तीन यानी शून्य, एक बटा तीन, दो बटा तीन, तीन बटा तीन यानी एक, चार बटा तीन, पाँच बटा तीन, छह बटा तीन यानी दो, सात बटा तीन, आठ बटा तीन, नौ बटा तीन यानी तीन, दस बटा तीन। इसी प्रकार एक बटा आठ को निरूपित करने के लिए संख्या रेखा खंड को आठ बराबर भागों में बांटा जा सकता है, जैसा कि निम्न आकृति में दर्शाया गया है। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है, जिस पर शून्य और एक लिखा है। इस रेखा को आठ बराबर भागों में बांटा गया है। इस विभाजन के प्रथम बिंदु को नाम देने के लिए हम संख्या एक बटा आठ का उपयोग करते हैं। विभाजन का दूसरा बिंदु दो बटा आठ के रूप में अंकित किया जाएगा। तीसरा बिंदु तीन बटा आठ के रूप में और इसी प्रकार आगे भी, जैसा कि संख्या रेखा सात पर दर्शाया गया है। संख्या रेखा सात, इस रेखा पर यह संख्याएँ लिखी हैं। शून्य, एक बटा आठ, दो बटा आठ, तीन बटा आठ, चार बटा आठ, पाँच बटा आठ, छह बटा आठ, सात बटा आठ, आठ बटा आठ यानी एक। इसी प्रकार संख्या रेखा पर किसी भी परिमेय संख्या को निरूपित किया जा सकता है। एक परिमेय संख्या में रेखा के नीचे का संख्यांक अर्थात हर यह दर्शाता है कि प्रथम इकाई को कितने समान भागों में बांटा गया है। रेखा के ऊपर का संख्यांक अर्थात अंश यह दर्शाता है कि इन समान भागों में से कितने भागों को शामिल किया गया है।
इस प्रकार परिमेय संख्या चार बटा नौ का अर्थ है कि शून्य के दाईं तरफ़ नौ समान भागों में से चार को लिया गया है, संख्या रेखा आठ। और घटा सात बटा चार के लिए हम शून्य से शुरू करते हुए बाईं तरफ़ सात चिन्ह लगाते हैं, जिनमें से प्रत्येक की दूरी एक बटा चार है। सातवां चिन्ह घटा सात बटा चार है, संख्या रेखा नौ। अठारह, भूमिका। आठ। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है। इस पर यह संख्याएँ लिखी हैं। शून्य, एक बटा नौ, दो बटा नौ, तीन बटा नौ, चार बटा नौ, जिस पर गोला बनाया गया है, पाँच बटा नौ, छह बटा नौ, सात बटा नौ, आठ बटा नौ नौ बटा नौ यानी एक। नौ। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर यह संख्याएँ लिखी हैं। घटा आठ बटा चार यानी घटा दो, घटा सात बटा चार जिस पर गोला बनाया गया है, घटा छह बटा चार, घटा पाँच बटा चार, घटा चार बटा चार यानी घटा एक, घटा तीन बटा चार, घटा दो बटा चार, घटा एक बटा चार और शून्य। प्रयास कीजिए। अक्षर द्वारा अंकित प्रत्येक बिंदु के लिए परिमेय संख्या लिखिए। एक। इस संख्या रेखा पर यह संख्याएँ लिखी हैं। शून्य बटा पाँच, ए, दो बटा पाँच, तीन बटा पाँच, बी, सी, छः बटा पाँच, सात बटा पाँच, डी, ई, दस बटा पाँच, ग्यारह बटा पाँच, बारह बटा पाँच। दो। इस संख्या रेखा पर यह संख्याएँ लिखी हैं। घटा बारह बटा छः, जे, घटा दस बटा छः, घटा नौ बटा छः, आई, एच, घटा छः बटा छः, जी, घटा चार बटा छः, घटा तीन बटा छः, एफ, घटा एक बटा छः, शून्य बटा छः। एक दशमलव चार, दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएँ। क्या आप एक और पाँच के बीच प्राकृत संख्याएँ बता सकते हैं? वे प्राकृत संख्याएँ दो, तीन और चार हैं। सात और नौ के बीच में कितनी प्राकृत संख्याएँ हैं? केवल एक, और वह है आठ।
दस और ग्यारह के बीच कितनी प्राकृत संख्याएँ हैं? स्पष्ट रूप से एक भी नहीं। घटा पाँच और चार के बीच स्थित पूर्णांकों की सूची बनाइए। यह है घटा चार, घटा तीन, घटा दो, घटा एक, शून्य, एक, दो, तीन। घटा एक और एक के बीच कितने पूर्णांक हैं? घटा नौ और घटा दस के बीच कितने पूर्णांक हैं? आप दो प्राकृत संख्याओं यानी पूर्णांकों के बीच निश्चित प्राकृत संख्याएँ यानी पूर्णांक पाएँगे। तीन बटा दस और सात बटा दस के बीच कितनी परिमेय संख्याएँ हैं? शायद आप सोच सकते हैं कि ये संख्याएँ चार बटा दस, पाँच बटा दस और छह बटा दस हैं, परंतु आप तीन बटा दस को तीस बटा सौ और सात बटा दस को सत्तर बटा सौ लिख सकते हैं। अब संख्याएँ इकतीस बटा सौ, बत्तीस बटा सौ, तैंतीस बटा सौ, इसी प्रकार अड़सठ बटा सौ, उनहत्तर बटा सौ सभी तीन बटा दस और सात बटा दस के बीच में हैं। इन परिमेय संख्याओं की संख्या उनतालीस है। इसके अतिरिक्त तीन बटा दस को तीन हजार बटा दस हजार तथा सात बटा दस को सात हजार बटा दस हजार के रूप में लिखा जा सकता है। अब हम पाते हैं कि परिमेय संख्याएँ तीन हजार एक बटा दस हजार, तीन हजार दो बटा दस हजार, इसी प्रकार छह हजार नौ सौ अट्ठानवे बटा दस हजार, छह हजार नौ सौ निन्यानवे बटा दस हजार सभी तीन बटा दस और सात बटा दस के बीच में हैं। ये कुल तीन हजार नौ सौ निन्यानवे संख्याएँ हैं। पृष्ठ संख्या उन्नीस। इस प्रकार हम तीन बटा दस और सात बटा दस के बीच में अधिक से अधिक संख्याओं का समावेश कर सकते हैं। इसलिए प्राकृत संख्याओं और पूर्णांकों की तरह दो परिमेय संख्याओं के बीच पाई जाने वाली परिमेय संख्याएँ परिमित नहीं हैं। एक और उदाहरण पर विचार करते हैं। घटा एक बटा दस और तीन बटा दस के बीच में कितनी परिमेय संख्याएँ हैं? स्पष्ट रूप से दी हुई संख्याओं के बीच में शून्य बटा दस, एक बटा दस, दो बटा दस परिमेय संख्याएँ हैं। यदि हम घटा एक बटा दस को घटा दस हजार बटा एक लाख तथा तीन बटा दस को तीन लाख बटा एक लाख के रूप में लिखते हैं तो हम घटा एक बटा दस और तीन बटा दस के बीच में घटा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे बटा एक लाख, घटा नौ हजार नौ सौ अट्ठानवे घटा एक लाख इसी प्रकार घटा उनतीस हजार नौ सौ अट्ठानवे बटा एक लाख, उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे बटा एक लाख परिमेय संख्याएँ प्राप्त करते हैं। आप कोई भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अपरिमित परिमेय संख्याएँ प्राप्त करेंगे। उदाहरण छह, घटा दो और शून्य के मध्य तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हल, घटा दो को घटा बीस बटा दस और शून्य को शून्य बटा दस के रूप में लिखा जा सकता है। अतः हम घटा दो और दस के बीच में घटा उन्नीस बटा दस, घटा अट्ठारह बटा दस, घटा सत्रह बटा दस, घटा सोलह बटा दस, घटा पंद्रह बटा दस, इसी प्रकार घटा एक बटा दस परिमेय संख्याएँ प्राप्त करते हैं। आप इनमें से कोई भी तीन संख्याएँ ले सकते हैं। उदाहरण सात, घटा पाँच बटा छः और पाँच बटा आठ के बीच में दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हल, सर्वप्रथम हम घटा पाँच बटा छः और पाँच बटा आठ को समान हर वाली परिमेय संख्याओं के रूप में परिवर्तित करते हैं। घटा पाँच गुणा चार बटा छः गुणा चार बराबर है घटा बीस बटा चौबीस और पाँच गुणा तीन बटा आठ गुणा तीन बराबर है पंद्रह बटा चौबीस। इसी प्रकार हम घटा बीस बटा चौबीस और पंद्रह बटा चौबीस के मध्य निम्नलिखित परिमेय संख्याएँ प्राप्त करते हैं। आप इनमें से कोई भी दस संख्याएँ ले सकते हैं। घटा उन्नीस बटा चौबीस, घटा अट्ठारह बटा चौबीस, घटा सत्रह बटा चौबीस, इसी प्रकार चौदह बटा चौबीस। अन्य विधि। आइए एक और दो के बीच में परिमेय संख्याएँ ज्ञात करते हैं। उनमें से एक संख्या एक दशमलव पाँच अथवा एक एक बटा दो अथवा तीन बटा दो है। यह एक और दो का माध्य है। आपने कक्षा सात में माध्य के बारे में पढ़ा है। पृष्ठ संख्या बीस। इस प्रकार हम पाते हैं कि दी हुई दो संख्याओं के बीच में पूर्णांक प्राप्त होना आवश्यक नहीं है, परंतु दी हुई दो संख्याओं के बीच में एक परिमेय संख्या हमेशा स्थित होती है। हम दी हुई दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के लिए माध्य की अवधारणा का उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण आठ, एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य एक परिमेय संख्या ज्ञात कीजिए।
हल। हम दी हुई परिमेय संख्याओं का माध्य ज्ञात करते हैं। कोष्ठक प्रारंभ एक बटा चार जमा एक बटा दो, कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है। कोष्ठक के अंदर एक जमा दो बटा चार भाग दो बराबर है तीन बटा चार गुणा एक बटा दो बराबर है तीन बटा आठ। एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य तीन बटा आठ स्थित है। इसे संख्या रेखा की सहायता से भी समझा जा सकता है। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर यह अंक लिखे हैं। शून्य, एक बटा चार यानी ए, सी जो कि है कोष्ठक प्रारंभ एक बटा चार जमा एक बटा दो कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है तीन बटा आठ, बी जो है एक बटा दो, तीन बटा चार और एक। हम ए बी का मध्य बिंदु सी प्राप्त करते हैं जो कोष्ठक प्रारंभ एक बटा चार जमा एक बटा दो कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है तीन बटा आठ द्वारा निरूपित है। हम पाते हैं कि एक बटा चार छोटा है तीन बटा आठ से, जो कि छोटा है एक बटा दो से। यदि ए और बी कोई दो परिमेय संख्याएँ हैं तो ए और बी के मध्य ए जमा बी बटा दो एक परिमेय संख्या इस प्रकार है कि ए छोटा है ए जमा बी बटा दो से, जो कि छोटा है बी से। इससे यह भी प्रदर्शित होता है कि दी हुई परिमेय संख्याओं के बीच अपरिमित परिमेय संख्याएँ होती हैं। उदाहरण नौ, एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। हल। हम दी हुई संख्याओं का माध्य ज्ञात करते हैं। जैसा कि उपर्युक्त उदाहरण में दिया हुआ है, इन संख्याओं का माध्य तीन बटा आठ है और एक बटा चार तीन बटा आठ से छोटा है और तीन बटा आठ एक बटा दो से छोटा है। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर तीन संख्याएँ लिखी हैं, एक बटा चार, तीन बटा आठ और एक बटा दो। अब एक बटा चार और तीन बटा आठ के बीच में एक और परिमेय संख्या ज्ञात करते हैं। इसके लिए हम पुनः एक बटा चार और तीन बटा आठ का माध्य ज्ञात करते हैं, अर्थात कोष्ठक प्रारंभ एक बटा चार जमा तीन बटा आठ कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है पांच बटा आठ गुणा एक बटा दो बराबर है पांच बटा सोलह।
एक बटा चार छोटा है पाँच बटा सोलह से, जो कि छोटा है तीन बटा आठ से, जो कि छोटा है एक बटा दो से। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर संख्याएँ एक बटा चार, पाँच बटा सोलह, तीन बटा आठ और एक बटा दो लिखी हैं। पृष्ठ संख्या 21। अब तीन बटा आठ और एक बटा दो का माध्य ज्ञात करते हैं। हम कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा आठ जमा एक बटा दो कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है सात बटा आठ गुणा एक बटा दो बराबर है सात बटा सोलह प्राप्त करते हैं। इस प्रकार हमें एक बटा चार छोटा है पाँच बटा सोलह से, जो कि छोटा है तीन बटा आठ से, जो कि छोटा है सात बटा सोलह से, जो कि छोटा है एक बटा दो से प्राप्त होता है। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर संख्याएँ एक बटा चार, पाँच बटा सोलह, तीन बटा आठ, सात बटा सोलह और एक बटा दो लिखी हैं। इस प्रकार एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य तीन परिमेय संख्याएँ पाँच बटा सोलह, तीन बटा आठ, सात बटा सोलह हैं। इसे स्पष्ट रूप से संख्या रेखा पर निम्न रूप में दर्शाया जा सकता है। यहाँ पर एक संख्या रेखा बनी है जिस पर यह संख्याएँ लिखी हैं। शून्य, एक बटा चार, कोष्ठक प्रारंभ एक बटा चार जमा तीन बटा आठ, कोष्ठक अंत भाग दो बराबर है पाँच बटा सोलह, तीन बटा आठ, सात बटा सोलह बराबर है कोष्ठक प्रारंभ तीन बटा आठ जमा एक बटा दो कोष्ठक अंत भाग दो, एक बटा दो, तीन बटा चार, एक। इसी प्रकार हम दी हुई दो परिमेय संख्याओं के बीच में अपनी इच्छा अनुसार कितनी भी परिमेय संख्याएँ ज्ञात कर सकते हैं। आप समझ चुके हैं कि दी हुई दो परिमेय संख्याओं के बीच में अपरिमित परिमेय संख्याएँ होती हैं। प्रश्नावली एक दशमलव दो, एक। निम्नलिखित संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। एक, सात बटा चार, दो घटा पाँच बटा छः, दो घटा दो बटा ग्यारह घटा पाँच बटा ग्यारह घटा नौ बटा ग्यारह को संख्या रेखा पर निरूपित कीजिए। तीन, ऐसी पाँच परिमेय संख्याएँ लिखिए जो दो से छोटी हों।
चार घटा दो बटा पाँच और एक बटा दो के मध्य दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। पाँच, एक, दो बटा तीन और चार बटा पाँच, दो घटा तीन बटा दो और पाँच बटा तीन तीन, एक बटा चार और एक बटा दो के मध्य पाँच परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। छह घटा दो से बड़ी पाँच परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। सात, तीन बटा पाँच और तीन बटा चार के बीच में दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। पृष्ठ संख्या बाईस। हमने क्या चर्चा की? एक, परिमेय संख्याएँ योग, व्यवकलन और गुणन की संक्रियाओं के अंतर्गत संवृत हैं। दो, परिमेय संख्याओं के लिए योग और गुणन की संक्रियाएँ एक, क्रम विनिमय हैं। दो, साहचर्य हैं। तीन, परिमेय संख्याओं के लिए परिमेय संख्या शून्य योज्य तत्समक है। चार, परिमेय संख्याओं के लिए परिमेय संख्या एक गुणनात्मक तत्समक है। पाँच, परिमेय संख्या ए बटा बी का योज्य प्रतिलोम घटा ए बटा बी है और विलोमतः भी सत्य है। छह, यदि ए बटा बी गुणा सी बटा डी बराबर है एक तो परिमेय संख्या ए बटा बी का व्युत्क्रम अथवा गुणनात्मक प्रतिलोम सी बटा डी है। सात, परिमेय संख्याओं की वितरकता, परिमेय संख्याएँ ए, बी और सी के लिए ए कोष्ठक में बी जमा सी बराबर है ए बी जमा ए सी और ए कोष्ठक में बी घटा सी बराबर है ए बी घटा ए सी। आठ, परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित किया जा सकता है। नौ, दी हुई दो परिमेय संख्याओं के मध्य अपरिमित परिमेय संख्याएँ होती हैं। दो परिमेय संख्याओं के मध्य परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने में माध्य की अवधारणा सहायक है। पृष्ठ संख्या तेईस, नोट। पृष्ठ संख्या चौबीस, नोट। यह दोनों पृष्ठ खाली हैं। आप इन्हें प्रश्नों को हल करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यह पाठ यहीं समाप्त होता है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.